पिछले एपिसोड को जब हमने अपलोड किया था IOCL examinations Technical Attendant के सैंपल पेपर टू को, तो आप सभी में से कुछ कैंडिडेट ने कमेंट सेक्शंस में रिक्वेस्ट किया है कि सर क्वेश्चंस जो हो वो हिंदी मीडियम में भी रहे तो ज़्यादा अच्छा से मैं समझ पाऊंगा, क्योंकि हम लोग आईटीआई जो किए होते हैं सभी आईटीआई होल्डर कैंडिडेट के लिए इंग्लिश उतना बेहतर नहीं होता है, इस वजह से क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएंगे हिंदी में। तो आप सभी के रिक्वेस्ट को हमने सुन लिया है और क्वेश्चन अब से आप सभी को हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में दिखेंगे, जो कि आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होंगे और सहजता से आप सभी sample paper को समझ पाएंगे। आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी को IOCL एग्जामिनेशंस के Technical Attendant पोस्ट के लिए सैंपल पेपर थ्री डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी डाला गया है, इस वजह से बहुत ही इत्मीनान के साथ अच्छे से देखिएगा। ऐसे तो आप लोग हमारे वीडियोस को बहुत ही प्यार से देखते हैं, क्योंकि कुछ कैंडिडेट ने कमेंट में बताया था कि सर मैं आपके वीडियोस को देखने इसी उम्मीद से आता हूं कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा आपकी वीडियोस को देखने के बाद। तो इस तरह के कमेंट जब मैं पढ़ता हूं तो मैं अपने आप में खुद में एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी जैसा फील करता हूं, जो कि मेरे लिए अच्छी बात है कि आप सभी लोग एक उम्मीद के साथ हमारे वीडियोस को देखते हैं और मैं आप सभी की उम्मीद पे खड़ा उतरना चाहता हूं। तो इसलिए आज के इस एपिसोड को अच्छे से देखिएगा। हालांकि ये सैंपल पेपर तीसरा है और ये ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुकी थी, तो क्वेश्चन इसमें इंग्लिश मीडियम में ही हैं, लेकिन आंसर इसके हिंदी में भी हैं दिए गए। और चूंकि आप सभी के रिक्वेस्ट हमारे पास पहुंच चुके हैं, इस वजह से मैं कोशिश करूंगा आप सभी को आसान भाषा में हिंदी में भी क्वेश्चंस को कभी-कभी समझा दूं, ताकि आप लोग समझ सकें और इस एपिसोड का भी बेसिकली इफेक्टिव वे में समझ सकें या यूज कर सकें इस एपिसोड को आप अपने बेसिकली, अ, समझ को डेवलप करने के लिए। तो चलिए आज के इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं। अगर आपको ये सेशन पसंद आएगा तो इस सेशन को आप लोग अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उसका भी मदद हो सके। और चैनल पे अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा भी मदद हो सके। और अगर आप लोग चाहते हैं इस तरह के कंप्लीट दस सैंपल पेपर को सॉल्व करने के लिए और कंप्लीटली Technical Attendant पोस्ट का प्रिपरेशन करने के लिए, तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ SK TUTORIAL ऐप पर। जब ये नोटिफिकेशंस आई हुई थी Indian Oil Corporation लिमिटेड में, तो उसी वक्त हमने बैच को लॉन्च कर दिया था Technical Attendant के पोस्ट के लिए भी। तो बैच उसी वक्त से चल रहे हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चों ने एनरोलमेंट लिया और अपना प्रिपरेशंस भी कर रहे हैं और सैंपल पेपर भी हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। और सैंपल पेपर ही ये नहीं है, ये सैंपल पेपर में कह सकते हैं अमृत भरा हुआ है, क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड बनाया गया है। हमने खुद डेप्थ में डिटेल में एग्जामिनेशंस को समझने की प्रयास करी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अच्छे से समझा, एग्जामिनेशंस के लेवल को समझा। तो इस वजह से sample paper हम लोग ऐसा डिजाइन किए हैं जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और sample paper दोनों रहे और इसको पढ़ के कोई कैंडिडेट जाए तो उसको एक अलग नेक्स्ट लेवल का कॉन्फिडेंस फील हो कि हाँ इस बार जो है 95% 90% से एबव क्वेश्चन जो है सही बना करके आएंगे और सिलेक्शंस भी लेने का पूरा मतलब चांसेस जो रहेगा पूरा हाई रहेगा। इस तरह का कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगी अगर आप सभी sample paper को अच्छे से ईमानदारी से सॉल्व करते हैं तब। तो चलिए आज के इस एपिसोड में देखते हैं sample paper के क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। तो अगर आप लोग भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो सिंपल में गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा और बैच में इनरोलमेंट लीजिएगा। जैसे ही आपको ये सारे sample paper के एक्सेस भी मिल जाएंगे। टोटल 10 sample paper हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं और आप जितने भी क्लासेस हो गए हैं, वीडियो लेक्चर क्लासेस सभी कुछ एक्सेस कर सकते हैं, पीडीएफ नोट्स एक्सेस कर सकते हैं, सब कुछ आपको बैच के अंदर मिल जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पहला से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, what is the primary use of caliper in fitting work? Previous year question paper से ही शुरुआत करते हैं, ये प्रीवियस ईयर में एग्जामिनेशंस में पूछे गए हैं। तो क्या है कि प्राइमरी जो मुख्य मेन यूज है कैलिपर फिट का फिटिंग वर्क में वो क्या है, तो मेजर करना इंटरनल डायमेंशंस को, यानी कि उसके डायमेंशंस को मेजर करना, आंतरिक डायमेंशंस को, फिर है बाह्य डायमेंशन को मेजर करना, या फिर डेप्थ को मेजर करना, या सभी कुछ है। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द एबव, ठीक है, उपयुक्त सभी हो गए, राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, what does the term tolerance refer to in engineering? Tolerance जो वर्ड है इसका मतलब क्या है इंजीनियरिंग में? क्या होता है? Allowable deviation from the specific dimension, या एग्जैक्ट मेजरमेंट होता है, या मेजरमेंट ऑफ फोर्स होता है, या मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर होता है। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, allowable deviation from the specified dimension, इसी का मतलब होता है टॉलरेंस, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं, कहता है कि what tool is used for measuring the diameter of a hole. किसी भी होल को मेजर करने के लिए कौन से टूल का, कौन से इंस्ट्रूमेंट का कह सकते हैं यूज किया जाता है? माइक्रोमीटर का, वर्नियर कैलिपर का, डायल गेज का, या स्टील रूल का? तो राइट आंसर इसका होगा वर्नियर क्लीपर का, कैलिपर का यूज किया जाता है होल के डायमीटर को मेजर करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, what is the purpose of a tap and die set in fitting work. देखिए टैप एंड डाई सेट के बारे में भी आपने पढ़ा होगा आईटीआई के दौरान, जब आपका फिटर ट्रेड होगा स्पेशली, तो आपने डिटेल में इन सब चीजों के बारे में पढ़ा होगा। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि Technical Attendant के पोस्ट के लिए टोटल 14 आईटीआई ट्रेड वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, इस वजह से क्वेश्चन जो आएंगे किसी एक स्पेसिफिक ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं रहेंगे। आप अगर चाहते हैं कि मैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हूं या फिर फिटर ट्रेड से हूं या इलेक्ट्रोमैकेनिक ट्रेड से हूं, तो सिर्फ उसी ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, तो ये आपका सोचना गलत है।
इस IOCL examinations में जो क्वेश्चंस आएंगे वो सभी ट्रेड से मिला करके क्वेश्चंस आएंगे और जनरलाइज्ड क्वेश्चंस आएंगे। इस वजह से अच्छे से तैयारी करिए, अच्छे सिस्टमेटिक वे में sample paper को सॉल्व करिए। सभी ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे एग्जामिनेशंस में, बेसिक लेवल के रहेंगे, बहुत एडवांस लेवल के नहीं रहेंगे, इसलिए डर डरने का भी बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है। तो चलिए उसी इसी के साथ यहां पर देखते हैं कि what is the purpose of tap and die set in fitting work. तो यहां पर क्या पर्पस होगा, to cut internal and external thread, आंतरिक और बाह्य थ्रेड को कट करने में, टू मेजर लेंथ, लेंथ को मेजर करने में, लंबाई को नापने में, या टू मार्क डायमेंशन, डायमेंशन को मार्क करने में, या फिर टू पॉलिश सरफेस, सरफेस को पॉलिश करने में। तो इसका राइट आंसर होगा कट करने में, इंटरनल और यानी कि आंतरिक और बाहरी थ्रेड्स को काटने के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है what type of joint is created using a butt welder. देखिए वेल्डिंग का प्रकार टाइप पर होंगे, टाइप्स ऑफ वेल्डिंग, ठीक है। तो बट वेल्डिंग का जो होता है ना वो किस चीजों में यूज किया जाता है, किस तरह का ज्वाइंट के लिए, end to end joint, corner joint, edge joint या टी ज्वाइंट। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, end to end joint, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, what is the function of a bench vice in fitting. Bench vice नाम का इंस्ट्रूमेंट होता है, उसका क्या पर्पस होता है फिटिंग में, होल्ड करना वर्क पीसेस फॉर्मली को, किसी भी पार्ट को, टुकड़ा को होल्ड करके रखना, या थ्रेड को कट करने का काम करता है, या टू मेजर करता है, एंगल को मेजरमेंट में यूज होता है, या फिर पॉलिश करता है सरफेस को। तो इसका राइट आंसर होगा किसी भी वर्क पीस को अच्छे से टाइटली उसको क्या कर सके, होल्ड कर सके, पकड़ के रख सके, यही काम होता है बेंच वाइस का। आप लोग देखते होंगे बेंच पे लगा हुआ रहता होगा, आप लोग अपना अपना वर्कशॉप में देखे होंगे, ठीक है, उस उसको कहते हैं बेंच वाइस, जो कि होल्ड करके रखता है किसी भी दूसरे पार्ट को, ऑब्जेक्ट को पकड़ के रख, पकड़ने में काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the use of a spirit level. Spirit level का क्या यूज है, to check the level of surface, level of surface को चेक करने में, टू मेजर एंगल, एंगल को मेजर करने में, या फिर टू कट मटेरियल्स, मटेरियल को कट करने में, या टू मार्क डायमेंशंस। तो इसका राइट आंसर होगा to check the level of a surface, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, what is the standard unit for measuring the thickness of a metal sheet. क्या है standard unit measure of a thickness of a metal sheets का, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, इंचेज या मीटर्स। तो इसका राइट आंसर होगा मिलीमीटर्स में हम लोग क्या करते हैं, स्टैंडर्ड यूनिट है थिकनेस को मेजर करने के लिए मेटल सीट का। तो मेटल जो सीट होता है, ठीक है, उसको मेजर करने के लिए जो स्टैंडर्ड बेसिकली कह सकते हैं जो यूनिट होता है वो क्या होता है, मिलीमीटर। आगे बढ़ते हैं, जैसे कि बोलते हैं ना कितना एमएम का छड़ बोल देते हैं, या फिर कितने एमएम का सीट बोल देते हैं, है ना, जो टीन होता है, टीन सब होता है ना, 16 एमएम का, 16 एमएम तो बहुत ज्यादा मोटा हो गया, लेकिन नॉर्मली जो मोटाई मेजर करते हैं वो एमएम में। कहते हैं what is the primary purpose of a lathe machine. Lathe machine का प्राइमरी फंक्शन क्या है, मेन मुख्य काम क्या है, to Shape materials by rotating them, कोई भी मटेरियल्स को मतलब शेप प्रोवाइड करना रोटेट करा करके। To measure angle, to cut threads, to join metal pieces. तो इसका राइट आंसर होगा option number A, to shape materials by rotating them. ठीक है, सामग्री को घुमाकर आकार देने के लिए। अगला क्वेश्चन है which type of file is used for smoothing surface. किस तरह के फाइल का यूज किया जाता है सरफेस को स्मूथ करने के लिए? कोई भी पार्ट जो होता है रफ होता है उसको स्मूथ करने के लिए किस तरह के फाइल का यूज करते हैं? अलग अलग टाइप के फाइल को आपने पढ़ा होगा, flat file, round file, half round file, smooth file, है ना। तो किस तरह के फाइल का, तो स्मूथ फाइल जो होता है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, स्मूथ करने के लिए सरफेस को। अगला क्वेश्चन है what is a gauge used in fitting work. मतलब what is a gauge, gauge जो है वो क्या है फिटिंग वर्क में? टू मेजर डायमेंशन को मेजर करने के लिए, टू कट मटेरियल्स को, या फिर टू ज्वाइन पार्ट्स, या टू पॉलिश सरफेसेस। तो राइट आंसर होगा टू मेजर डायमेंशंस, डायमेंशन को आयाम मापने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what does the term backlash refers in refers to in machinery. Machinery में जो है बैकलस क्या रेफर करता है? The play और looseness in a mechanical system, the resistance of a material और the speech speed of a rotation, या फिर the friction between moving parts. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये क्या करता है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लूजनेस इन मैकेनिकल सिस्टम में, यानी कि एक यांत्रिक प्रणाली में ढीलापन को, ठीक है। कभी कभी कुछ कुछ चीजों का हिंदी ट्रांसलेशन जो है ना बहुत गजब हो जाता है। जैसे कि आप देखिए the play, मतलब ये रोल प्ले करता है, ऐसा करता है। जब इसको ट्रांसलेट किया गया है तो यहाँ पर एक यांत्रिक प्रणाली में खेल या ढीलापन, गजब हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। What type of joint is formed by welding two pieces of metal edge to edge? Butt joint, corner joint, tree joint और लैप जॉइंट। इसका राइट आंसर होगा बट जॉइंट, ठीक है जी। और बट ये सब जॉइंट टेक्निकल टर्म वगैरह सब तो आईटीआई में आपने इंग्लिश में ही पढ़ी होगी, बस कुछ कुछ टर्म आ जाते हैं इंग्लिश में जो कि कॉम्प्लिकेटेड हो जाते होंगे आप लोगों के लिए। और बेसिक इंग्लिश तो जानते ही होंगे, क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा टफ लैंग्वेज भी नहीं रहता है। जैसे कि जैसे क्वेश्चन अभी यहाँ पर अगर मैं बोलूँ what is a drilled bit used for, तो what is a तो समझते ही होंगे ना। तो ड्रिल बिट जो है, ड्रिल बिट क्या है, इसका यूज क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है, तो इसको तो शायद इसी नाम से जाने होंगे आप लोग आईटीआई के दौरान। अगर नहीं जाने हैं तो कोशिश करेंगे इसका भी हिंदी करने का, हिंदी वही करते हैं, कभी-कभी अल्टर आ जाता है, मतलब गूगल ट्रांसलेटर से अगर देखा जाता है इसका हिंदी तो ठीक है। तो शायद फिर भी कुछ भी आप लोगों का मदद हो सके, कोशिश करेंगे अगले sample paper से, पेपर से हिंदी मीडियम में भी क्वेश्चन आप सभी को दिखे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, what is a drill bit used for, to create holes in materials, to measure angles, या टू कट थ्रेड्स, या टू पॉलिश सरफेसेस। तो राइट आंसर होगा option number A, to create hole, create holes in a materials. किसी भी मटेरियल्स में जो होल करना होता है अगर, तो उसमें छेद करने के लिए, होल करने के लिए ड्रिल बीट का यूज किया जाता है। ठीक है जी, चलिए अगला क्वेश्चन है, what is the purpose of a bevel protractor. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, to measure angles accurately. Angle को एक्यूरेटली मेजर करने के लिए बेवल प्रोटेक्टर्स का यूज किया जाता है, इसे इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, which tools is used to check the straightness of a surface, यानी कि सरफेस का स्ट्रेटनेस को, यानी कि पूरा सरफेस को देख रहे हैं और पूरा प्लेन है उसको देखने के लिए कौन से इंस्ट्रूमेंट का यूज किया, किया जाता है, तो straight edge, vernier caliper, micrometer, spirit level, किसका, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका राइट आंसर होगा स्ट्रेट एज, यानी कि सीधी धार का। अगला क्वेश्चन है, what is the function of a surface plate in fitting work, कौन क्या फंक्शन है surface of the fitting work का, तो ऑप्शन ए है to provide a flat reference surface for measuring and marking, to cut materials, to join metals या पीसेस, टू पॉलिश सरफेसेस। तो राइट आंसर होगा option number A, to provide a flat reference surface for measuring and marking. ठीक है जी, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, what does deburring means in metal working, तो इसका मतलब क्या है, रिमूविंग शार्प एज और burns from a metal surface, या कटिंग मेटल इनटू पीसेस, या measuring the thickness of metals, या polishing the surface of metals. तो बताना है आपको, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है 19 number, what is the use of thread gauge, thread gauge का क्या यूज है, ठीक है, क्या उपयोग है, तो to measure the pitch of a thread, to measure the diameter of rods, to cut threads, to mark dimensions. तो इसका राइट आंसर होगा option number A, to measure the pitch of a threads. अगला क्वेश्चन है, what type of fit it is fit is describe as tight fit, तो interference fit, clearance fit, transition fit या फिर लूज फिट, कौन फिट है, इंटरफेरेंस फिट जो होगा। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन sample paper के, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं, 75 क्वेश्चंस टेक्निकल के और 25 क्वेश्चंस नॉन टेक्निकल के, ये सारा चीजें इसके अंदर दी गई है, तो सारा चीजें आप लोग अच्छे से देख सकते हैं sample paper के अंदर में डाउनलोड करके। तो I hope you have understood this things और आपको क्वेश्चन समझ में आई होगी किस किस तरह के क्वेश्चंस हैं, और इसके अंदर में पूरा sample paper को भी डाल दिया गया है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। Sample paper के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी डाली गई है, तो इसको अवश्य सॉल्व कर लीजिएगा एग्जामिनेशन में जाने से पहले, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और मददगार साबित होंगे। तो I hope you have understood all the things. मिलते हैं अगले एपिसोड में अगले आ, किसी नए sample paper के साथ, नए आप सभी के रिक्वेस्ट के साथ। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में क्वेश्चंस भी रहेंगे और आंसर्स भी रहेंगे, और उस एपिसोड में हम लोग धमाल मचाएंगे और इस तरह से कुछ क्वेश्चंस के साथ मिलते रहेंगे हम लोग अगले एपिसोड में। और पूरा कंप्लीट sample paper सॉल्व करना है अगर, तो आप लोग हमारे साथ अवश्य ज्वाइन होने का कष्ट करें और अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो I hope you have understood all the things. मिलेंगे अगले, अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।